हेलो दोस्तों दोस्तों मेरा नाम Tribhuwan Singh है, मैं रेरा सर्टिफाइड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूँ और आज मैं Noida Authority ने जो प्लॉट की स्कीम लॉन्च की है उसके बारे में कुछ डिटेल से बताने वाला हूँ, कुछ डिस्कशन करने वाला हूँ ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि कैसे आप प्लॉट खरीद सकते हैं Noida Authority से डायरेक्ट। दोस्तों, अभी थोड़े दिन पहले ही Noida Authority ने बिडिंग निकाली हुई है। बिडिंग के माध्यम से करीब 20 सेक्टर्स में प्लॉट्स निकाले हैं। पूरे Noida के अंदर हैं वो सेक्टर्स फैले हुए हैं, जहां पर मल्टीपल साइज़ के प्लॉट्स हैं। वो उसमें आप बिडिंग में भाग लेकर के प्लॉट को खरीद सकते हैं। जो बिडिंग की प्रक्रिया है उसमें सबसे पहले आपको अप्लाई करना होता है बिडिंग के लिए, जिसकी जो last date है वो 14 फरवरी है। तो दोस्तों, आज 10 फरवरी हो चुका है, तो टाइम सिर्फ आपके पास 3-4 दिन का है, तो आप जल्दी करें। अगर आप प्लॉट में लेना चाहते हैं, प्लॉट लेना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा जल्दी ही उसमें अप्लाई कर दें, क्योंकि last date में कई बार Authority की साइट काम नहीं करती या कोई कोई किसी दिक्कत की वजह से हो सकता है कि अप्लाई आप ना कर पाएँ। जो बिडिंग के लिए साइट है वो स्टेट बैंक की ई बिडिंग पोर्टल से इसका ई बिडिंग होनी है, तो वो लिंक्स मैं आपको दे दूंगा कि कैसे इसको अप्लाई करना है। वो सारी डिटेल्स आपको Noida Authority की साइट से मिल जाएगा, मैं वो डिटेल्स आपको शेयर कर दूंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Noida Authority ने किस सेक्टर में कितने प्लॉट्स निकाले हैं और उसका जो रिजर्व प्राइस है वो क्या है। Authority ने हर प्लॉट का एक रिजर्व प्राइस रखा हुआ है जहां से बिडिंग स्टार्ट होगी, और मैक्सिमम प्राइस डिपेंड करता है कि बिडर के ऊपर कि वो बिडिंग कहाँ तक लेना चाहते हैं, कितना कंपटीशन है, तो उसके बारे में हम इसमें डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो प्लॉट, सबसे ज़्यादा जिस सेक्टर में प्लॉट्स हैं वो sector 151 है, जो कि Noida Greater Noida एक्सप्रेसवे में आता है। जैसे ही आप साउथ दिल्ली से या महामाया फ्लाईओवर से आप आते हैं परी चौक के लिए, तो करीब 20 से 25 किलोमीटर का रेंज के आस होगा आसपास। परी चौक से करीब 4-5 किलोमीटर पहले राइट हैंड साइड में यह सेक्टर पड़ता है, sector 151। Sector 150 काफ़ी फेमस है, उसके आगे है जहाँ पर हाई राइज सोसाइटीज़ हैं।
इसके अलावा इस जो से, आ, सेक्टर है, इसके सेक्टर के जस्ट सामने सेक्टर 148 का मेट्रो स्टेशन है। ये आप लैंडमार्क की तरह समझ सकते हैं कि 148 मेट्रो स्टेशन जैसे आता है, उसके पहले ही आ, आप लेफ्ट हैंड में अंडरपास को क्रॉस करके आप राइट हैंड में आ सकते हैं सेक्टर 151 में। जहाँ पर ये plots हैं उसके बगल में दो सोसाइटीज़ हैं, एक ready to move in society है जेपी अमन, आप उसको एक लैंडमार्क की तरह देख सकते हैं। जे बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं तो उनको पता नहीं होता कि कहाँ पर एक्चुअल plots हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जेपी अमन के के सामने जैसे आप खड़े होते हैं तो राइट हैंड साइड में जो एरिया है, जहां इसके बाद आपका commercial area, factory area start हो जाता है, उसी के बीच में ये प्लॉटिंग है। वहाँ पर आप जा कर के देख सकते हैं। आप मेरी स्क्रीन में ही देख सकते हैं, जिस जहाँ पर मैं आपको एक विंडो में स्क्रीन दिख रही है, इस स्क्रीन में उसी साइट की लोकेशन है। उस साइट की लोकेशन में जाकर के मैंने ये शूट किया है ताकि एक आपको आइडिया मिल जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि सेक्टर 151 में कितने plots हैं। सेक्टर 151 में 149 plots हैं और इसमें जो सबसे छोटा साइज है प्लॉट का वो है 250 स्क्वायर मीटर, 250 स्क्वायर मीटर। और इसका जो रिजर्व प्राइस अथॉरिटी ने रखा है वो रखा है एक करोड़ पचास लाख पाँच हज़ार रुपये। यहाँ से बिडिंग स्टार्ट होगी। और इसमें और भी तीन साइज हैं। आपको जो टोटल 150 में 151 में जो प्लॉट के साइज हैं वो तीन साइज हैं, 250 स्क्वायर मीटर, 300 स्क्वायर मीटर और 450 स्क्वायर मीटर। 250 स्क्वायर स्क्वायर मीटर की जो रिजर्व प्राइस है वो एक करोड़ पचास लाख पाँच हज़ार है। 300 स्क्वायर मीटर की जो रिजर्व प्राइस है, मिनिमम जो रिजर्व प्राइस है वो एक करोड़ अस्सी लाख छः हज़ार है। और 450 स्क्वायर मीटर की जो मिनिमम जो जिसका रिजर्व प्राइस है वो दो करोड़ तिरासी लाख उनसठ हज़ार चार सौ पचास है। इसके अलावा ये मैं आपको मिनिमम प्राइस, रिजर्व प्राइस बता रहा हूँ। अगर कोई ऐसा प्लॉट है जिसका लोकेशन कॉर्नर है या कोई अच्छा लोकेशन फेसिंग है तो उसके हिसाब से अथॉरिटी ने अलग रिजर्व प्राइस रखा है, उसको आप डिटेल में जाके देख सकते हैं, मौके में जा कर के आप चेक कर सकते हैं, या आपको मैं लिंक में ही इसके जो पूरा लेआउट है पूरा पूरे सेक्टर का, उसमें आप देख देख सकते हैं मैप में जा कर के कि ये प्लॉट कहाँ पर आता है, ताकि आप ये डिसाइड कर पाएँ कि किस में आपको बिड लगानी है।
दोस्तों, सेक्टर 151 के अलावा जो सबसे हाईएस्ट ज़्यादा सबसे ज़्यादा प्लॉट्स हैं वो सेक्टर 99 में है, 46 प्लॉट हैं। सेक्टर 151 में 159, 149 plots हैं और सेक्टर 99 में 46 plots हैं। और यहाँ पर जो सबसे छोटा साइज है प्लॉट का वो 200 स्क्वायर मीटर का प्लॉट है, जिसका रिजर्व प्राइस आता है एक करोड़ चौंसठ लाख चौरासी हज़ार। इसके अलावा सेक्टर 44 है। सेक्टर 44 में 37 plots हैं, जो थर्ड हाईएस्ट नंबर है यहाँ पर प्लॉट्स के। यहाँ पर सेक्टर थर्ट, सेक्टर 44 में जो इसका रिजर्व प्राइस है 297.5 स्क्वायर मीटर का प्लॉट है मिनिमम, जिसका रिजर्व प्राइस आता है तीन करोड़ अठहत्तर लाख चौदह हज़ार छः सौ तीस। इसके बाद जो फोर्थ सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है वो सेक्टर 52 में है, 34 plots हैं। इसके अलावा सेक्टर 49 में है, 52 में भी 34 plots हैं, 49 में 22 plots हैं, 41 में 20 plots हैं, 51 में 15 plots हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं जिनमें एक एक plots हैं। कई सेक्टर्स में करीब 5 सेक्टर में सिर्फ सिंगल सिंगल प्लॉट है और कुछ सेक्टर्स में 3 से 5 7 की संख्या में plots हैं। तो दोस्तों, ये तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन साइट में मिल जाएगा, एग्जैक्ट डिटेल मिल जाएगी, Map मिल जाएगा, उसका लिंक मैं शेयर कर दूंगा। अब आते हैं कि आपको कहाँ बिडिंग लगानी चाहिए, कैसे लगानी चाहिए, कैसे आप प्लॉट अपने नाम कर सकते हो। बहुत सारे लोगों के फ़ोन मेरे पास आते हैं जो मुझसे पूछना चाहते हैं कि क्या, कैसे हम इसमें बिडिंग लगाएं। टेक्निकल बात मैं यहाँ पर नहीं बताऊंगा, टेक्निकल चीज़ आप समझ, खुद ही समझ सकते हैं या किसी टेक्निकल पर्सन से आप हेल्प ले सकते हैं। लेकिन जो कंसेप्चुअल बात है, जो जिसमें मैं मेरा एक्सपर्टीज़ है, जिसमें मैं डील करता हूँ, उसका हम डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, जो बिडिंग की बिडिंग स्टार्ट होगा वो तो रिजर्व प्राइस से स्टार्ट होगा, लेकिन बिडिंग डिपेंडिंग ऑन कंपटीशन जा सकता है कि कितना जाएगा। लेकिन जो मार्केट का रेट है, रिसेल में जो प्रॉपर्टी यहाँ पर बिक रही है सेकेंडरी मार्केट में, उससे ऊपर तो नहीं जाना चाहिए। तो दोस्तों, ये आपको, आपके लिए बहुत ज़रूरी है ये जानना कि यहाँ पर सेकेंडरी मार्केट में क्या चल रहा है और इसके अकॉर्डिंग ही आप जो है बिडिंग का, का आप एक आइडिया लगा करके बैठें, ताकि आपको उसमें पार्टिसिपेट कर पाएँ और सही बिडिंग आप लगा पाएँ।
मैं बात करूंगा सेक्टर 151 की। 151 में जो, अ, जिस प्लॉट में मैं बैठा हूं, ये सेक्टर 151 का एक सौ बासठ मीटर का प्लॉट है, जो कि जेपी अमन के एक दूसरे साइड में है। और यहाँ पर जो रीसेल मार्केट का प्राइस है वो करीब सवा लाख रुपए से डेढ़ लाख रुपए पर स्क्वायर मीटर के आसपास आता है। वैसे तो लोअर साइड में प्लॉट्स कम मिलते हैं, हायर साइड में ही प्लॉट रीसेल में मिलते हैं, क्योंकि हर कोई जानता है कि यहाँ पर प्रॉपर्टी के रेट बढ़ रहे हैं, इसलिए हर कोई होल्ड करना चाहता है। बड़े प्लॉट्स थोड़ी कम रेट में मिल जाते हैं, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने कम में मिल सकते हैं बड़े प्लॉट। उन जो डिफरेंस होता है वो कोई, अ, बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये पर स्क्वायर मीटर का डिफरेंस हो सकता है। इसमें जो महत्वपूर्ण बात यह है कि प्लॉट्स में पंद्रह परसेंट का जो लीज रेंट है वो इंक्लूड होता है अगर आप रीसेल में जाते हैं, और अगर आप Noida Authority से डायरेक्ट बाई करते हैं, अलॉटमेंट होता है, तो आपको लीज रेंट देना होगा। तो आप लीज रेंट कितना पे करना है ये आप ज़रूर उसमें इंक्लूड कर लें, क्योंकि वन टाइम जो लीज रेंट है जो आपको लाइफ टाइम के लिए जमा करना है नाइनटीन नाइन्टी ईयर्स के लिए, तो वो करीब पंद्रह परसेंट का लीज रेंट है। और <clears throat> अगर आप एनुअल जमा कर सक करते हैं तो वो और ज़्यादा हो जाता है, तो उसको आप इंक्लूड कर लें और उसके अकॉर्डिंग आप बिड में भाग लें। आपके लिए एक दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ है जो आपको ध्यान रखना चाहिए, अगर आप मल्टीपल प्लॉट में अप्लाई करते हैं तो ये आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि अगर हो सकता है कि किसी प्लॉट में जो बिडर है वो रुक जाता है या बिडर थोड़ी ज़्यादा हाई जाता है, तो उस कंडीशन में आपके लिए एक ही ऑप्शन नहीं है कि आपको उसको लेना ही लेना है, आपके पास एक दूसरा ऑप्शन भी अवेलेबल है और तीसरा भी अवेलेबल है। इससे आपका कॉन्फिडेंस रहेगा और आप उन दो तीन ऑप्शंस में आपको बिडिंग अच्छी आप लगा सकते हैं और आपको मिल सकता है। और हो सकता है कि पहले एक प्लॉट में जो बिडिंग है वो ज़्यादा हाई जा रही हो, दूसरे प्लॉट में वो उतनी हाई ना जाए या तीसरे प्लॉट में उतनी हाई ना जाए, तो इसका ये फ़ायदा हो सकता है। इसलिए आप बिडिंग दो तीन में भी भाग ले सकते हैं, इससे थोड़ी चांस आपके अलॉटमेंट के बढ़ जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो एक चीज़ और ध्यान रखनी चाहिए कि अगर आप प्रीमियम लोकेशन का ही प्लॉट बिडिंग में लगाते हैं तो उसमें जो बिडिंग है वो ज़्यादा हाई जाने के चांस हैं, क्योंकि हर कोई चाहता है कि उसको चौड़ी सड़क हो, फेसिंग अच्छी हो, पार्क हो सामने, कॉर्नर हो, तो ऐसे ही लोकेशंस के जो प्लॉट्स में बिडिंग बहुत ज़्यादा हाई जाने की उम्मीद है। लेकिन अगर आप रेगुलर प्लॉट में बिडिंग लगाते हैं तो हो सकता है कि वहाँ पर बिडिंग कम जाए, उतनी हाई ना जाए, तो आपको उसमें ज़्यादा चांस मिल सकता है। अब लास्ट में बात करते हैं कि यहाँ पर जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी के जो अभी रेट है उसका क्या स्कोप है, प्लॉट्स का क्या स्कोप है अगले दो साल, चार साल, पाँच साल या दस साल में। दोस्तों, मैंने कई सारे वीडियोस में आपको बताया है कि दिल्ली एनसीआर में अगर सबसे ज़्यादा किसी एरिया में ग्रोथ की उम्मीद है वो Noida और ग्रेटर Noida यमुना एक्सप्रेसवे है, क्योंकि यहाँ का जो डेवलपमेंट है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है और आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि अगले तीन साल, चार साल, पाँच साल में जो आपने आपने पिछले बीस साल में भी नहीं डेवलपमेंट देखा है, या पचास, मैं तो बोलूँगा कि आपने पचास साल में वो डेवलपमेंट पहले नहीं देखा है, वो अगले पाँच से दस साल में आप यहाँ देखेंगे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर जो ग्रोथ है वो ज़्यादा होगी और ग्रोथ के साथ में एप्रिसिएशन होना निश्चित है। तो आप निश्चिंत रहें, अपना एनालिसिस ज़रूर कर लें, गवर्नमेंट की साइट को ज़रूर रिफ़र कर लें, टर्म्स एंड कंडीशन ज़रूर डिटेल्स में पढ़ लें, क्योंकि जो भी मैंने इस वीडियो में आपको बताया है वो सिर्फ एक आइडिया देने के लिए बताया है आपको, ताकि आप रेडी रहें और आपको एक स्कोप मिले थॉट प्रोसेस का, तो आप वो थॉट प्रोसेस आगे कंटिन्यू कर सकते हैं और इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, ये मेरी जो सर्विस है आपके लिए, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके मैं कोई चार्जेस नहीं लेता हूँ। आपको फ्री में बताता हूँ कि आपको कैसे पार्टिसिपेट करना चाहिए, कितना स्कोप है इसमें। तो दोस्तों, मेरा नाम Tribhuwan Singh है, मैं रेरा सर्टिफाइड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूँ। मेरा फ़ोन नंबर है seven eight three eight six nine six eight one seven. अगर मेरे आइडियाज़, मेरे द्वारा दिए गए जानकारी आपको अच्छी लगती हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी करें। और अगर आपको कोई ऐसे टॉपिक में वीडियो चाहते हैं, डिस्कशन चाहते हैं कि जो मैंने छोड़ दिया हो इस वीडियो में, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में लिखें ताकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में वो चीज़ क्लियर कर पाऊँ। धन्यवाद।